नमस्कार दोस्तों, Mamta ki Rasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ आलू और सूजी का बहुत ही चटपटा नाश्ता। और ये नाश्ता बहुत कम तेल में बना के तैयार करेंगे और खाने में बहुत ही टेस्टी होगा। इस नाश्ते को बनाने के लिए हमें बहुत पहले से कोई तैयारी नहीं करनी है। झटपट आप इस नाश्ते को बना के तैयार कर सकते हैं। शाम के नाश्ते में या सुबह के ब्रेकफास्ट में ये नाश्ता बहुत ही हेल्दी है। इस चटपटे से नाश्ते की रेसिपी को आप ज़रूर बनाइएगा, आप सबको बहुत पसंद आएगी। और मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। तो चलिए इस रेसिपी को शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक मिक्सिंग बाउल ले लिया है, उसमें डाला है एक कप महीन वाली सूजी, आधा कप दही और उसके बाद थोड़ा सा नमक डाल दिया है। इसके बाद हम दही वाले कप से ही एक कप पानी डाल रहे हैं और इन सारी चीज़ों को इस तरीके से चम्मच से चलाते हुए अच्छे से इस तरीके से मिला लूँगी। तो देखिए यहाँ पे बहुत अच्छे से मिलाएंगे ताकि ये जो सूजी है पानी को अच्छे से सोख लें। तो मैं इसे मिला दी हूँ और अब मैं इसे ढक के एक साइड में रख दूँगी दस मिनट के लिए। तो सूजी को हमने 10 मिनट के लिए रख दिया है और यहाँ पे मैंने चार बॉयल्ड आलू लिए हैं और उसे मैं इस तरीके से अच्छे से मैश कर ले रही हूँ। आप चाहें तो इसे ग्रेट भी कर सकते हैं, पर अच्छे से मैश करना है। थोड़ा सा हल्दी डालेंगे, थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे, तीखा वाला लाल मिर्च मैंने यूज़ किया है, आप चाहें तो हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। अब मैं क्या डालूँगी, तो अब मैं डाल देती हूँ थोड़ा सा चाट मसाला। और बहुत सारे मसाले इसमें मैं नहीं डाल रही हूँ, आप चाहें तो गरम मसाला डाल सकते हैं, पर मैंने यहाँ गरम मसाले का यूज़ नहीं किया है। हरी धनिया खूब ढेर सारी डाली है, इससे नाश्ते का टेस्ट बहुत ही चटपटा हो जाता है। लास्ट में नमक डाल दिया है टेस्ट के अकॉर्डिंग और सारी चीज़ों को हाथों से मैं बहुत अच्छे से मिला लूँगी। इतने ही मसालों में ये जो नाश्ता है बहुत ही चटपटा बन के तैयार होता है। आप चाहें तो इसमें और भी मसाले डाल सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने बना के इसे रख दिया है और इसे एक साइड में रखेंगे और अब हम बना लेंगे इसके साथ बहुत ही टेस्टी और चटपटी सी चटनी। तो यहाँ पे ढेर सारा धनिया डाल दिया है मिक्सर जार में, पाँच से छः लहसुन की कलियाँ डाली है, छः सात मैंने हरी मिर्च डाली है। मुझे तीखा बहुत पसंद है, आपको कम पसंद है तो थोड़ा कम डालें। इसके बाद मैंने एक कटोरी दही डाल दी है और थोड़ा सा पानी डाला है, बहुत थोड़ा सा पानी डालना है आपको, एक चम्मच के करीब। उसके बाद नमक डाल देंगे और इसे महीन पीस लेंगे। तो यहाँ पे देखिए ये हमारी चटपटी सी चटनी तैयार है और आप देख पा रहे होंगे कलर भी बहुत ही प्यारा आया है। तो आप फटाफट इस तरीके की चटनी बना सकते हैं, ये चटनी बहुत ही टेस्टी लगती है। अब मैं क्या करूँगी, जो मैंने आलू की स्टफिंग बना के रखी थी उसे इस तरीके से लेमन के साइज़ का बॉल लेंगे और ऐसे बना के गोल गोल सा रख देंगे। तो ये देखिए टिक्की की तरह मैंने बना लिया है और सेम प्रोसेस से सारा मैंने यहाँ पे बना के तैयार कर लिया है। ये देखिए अब हमारी सारी तैयारी पूरी हो चुकी है। तो हम चेक कर लेते हैं ये बैटर जो हमने सूजी का बना के रखा था ये बहुत ज़्यादा थिक हो चुका है, क्योंकि जो सूजी है पानी को सोख चुकी है। तो हम थोड़ा सा पानी और डालेंगे। तो ये देखिए इस तरी-, तरीके से अच्छे से मिला लेंगे।
अभी भी थोड़ा पानी कम है तो मैं थोड़ा सा पानी और डाल देती हूँ। बिल्कुल इसका बेटर ऐसे बनाना है जैसे हम इडली का बेटर बनाते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से अब ये हमारा बेटर बनके तैयार है। अब डालेंगे हम थोड़ा सा बेकिंग सोडा। यहाँ पे बेकिंग पाउडर नहीं डाला है, इस बात का ध्यान रखिएगा, मैंने बेकिंग सोडा डाला है। इसे मीठा सोडा भी कहते हैं। इसे मिला लेंगे और ये देखिए मैंने रख दिया है तड़का पेन गैस पे और इसमें डालेंगे थोड़ा सा ऑयल। तो मैंने यहाँ तीन से चार बूंद ऑयल डाला है और उसके बाद हम डाल देंगे ये बेटर। तो मैंने दो चम्मच बेटर डाला है और ऊपर से ये टिक्की रख दी है आलू की जो हमने बना के रखी थी। थोड़ा सा बेटर और डालेंगे और इसे ढक देंगे। ये देखिए गैस की फ्लेम को आप बिल्कुल लो पे रखें, नहीं तो ये नाश्ता जल जाएगा। और अब हम थोड़ा सा साइडों से ऑयल लगा ले रहे हैं और ऊपर भी थोड़ा सा ऑयल लगाया है। और ये देखिए इस तरीके से पलट देंगे एक चम्मच की सहायता से और दूसरे साइड भी बिना ढके हम इसी तरीके से लो फ्लेम पे सेक लेंगे। तो ये देखिए हमारा चटपटा और ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से नरम बहुत ही अच्छा नाश्ता बन के तैयार हो चुका है। अब मैं क्या करूँगी, सेम प्रोसेस से फटाफट दूसरा भी बना लेती हूँ और बस इसी तरीके से हमें सारे नाश्ते बना के तैयार कर लेने हैं। ढकने के बाद बस हमें दो मिनट तक रखना है और गैस की फ्लेम को कम रखना है। फिर उसे खोल के इस तरीके से थोड़ा सा ऊपर से ऑयल डालेंगे और अलट पलट के दोनों साइडों से अब बिना ढके सेक लेंगे। और ये देखिए नाश्ता मैंने निकाल लिया है और फटाफट मैंने सारे नाश्ते ऐसे ही बना के तैयार कर लिए हैं। अब मैं आपको एक कट करके दिखाती हूँ कि ये ऊपर से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी है और अंदर से बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट भी है। तो ये देखिए आ रहा है ना मुंह में पानी, बहुत ही टेस्टी बना है। ये देखिए अब मैं इसे सर्व कर लेती हूँ चटपटी सी दही और धनिया की चटनी के साथ। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा, आप लोगों को बहुत पसंद आएगी। और ये रेसिपी कम तेल में बनके तैयार हो जाती है, तो ये सेहत के लिए भी बहुत अच्छी है। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।